देखिए, एक बहुत ही खतरनाक जीव को हम आपके सामने लेके आ गए हैं, उसका नाम है jelly fish. देखिए यार, ये jelly fish से थोड़ा सा हमेशा बच के रहिए, क्योंकि ये jelly fish जो होती है ये बहुत खूंखार होती है, बहुत खतरनाक होती है। और अगर आप लोग इसे ज़्यादा समय तक इसके साथ में रहेंगे ना, हो सकती है यहाँ पे कि ये आपकी बॉडी को पैरालाइज भी कर दे। बट यहाँ फिलहाल जो क्वेश्चन पूछा है, पहले समझते हैं क्या क्वेश्चन पूछा है। क्वेश्चन हमसे ये कह रहा है यहाँ पे कि अगर हम लोग jelly fish के कॉन्टैक्ट में जाते हैं तो वहाँ हमें बड़ा इरिटेशन सा क्यों फील होता है, हमें बड़ा बुरा क्यों लगता है कि jelly fish के पास जाने से। आइए जानते हैं इसका सोल्यूशन। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो हम इसके आंसर में क्या कुछ लिखने वाले हैं। एंड सबसे पहले अब मैं यहाँ पे आप लोग को ये बताना चाहूँगा कि ये जो हमारा jelly fish होता है, हमारा jelly fish कौन से फाइलम के अंदर बिलोंग करता है। ये jelly fish हमारा बिलोंग करता है नॉन कॉर्डेटा के अंदर। सेकेंड फाइलम जो है उसका नाम है कोलेंट्रेटा। लिखते इसे हम लोग कोलेंट्रेटा है, पढ़ते इसे सिलेंट्रेटा है। इसका एक और नाम दिया गया है आपकी किताब में, उसका नाम है निडेरिया, और लिखते उसे सिंडेरिया है। तो भाई यहाँ पे jelly fish जो होता है ये हमारा सिलेंट्रेटा या निडेरिया, इसी फाइलम के अंदर ये बिलोंग करता है। ये जो हमारा jelly fish होता है, हमारे jelly fish के पास भाई होता है बहुत सारे सिंड्रोब्लास्ट, और सिंड्रोब्लास्ट के पास ही होते हैं बहुत सारे टेंटिकल्स। अब टेंटिकल्स क्या होते हैं आप लोग वो समझिए। आपने देखा है कॉकरोच, कॉकरोच के पास देखो दो होती है मूछें, लंबी लंबी मूछें होती हैं, जिससे वो सेंसेशन महसूस करता है कि भाई कोई आ रहा है उसके पास, कोई जा रहा है उसके पास, तो वो फटाक से क्या करता है, अपने मूछों से सेंसेशन महसूस कर लेता है और पता कर लेता है कि उसके अगल बगल में क्या हलचल हो रही है, क्या मूवमेंट हो रहा है। तो वैसे ही यहाँ पे जो हमारा jelly fish होता है, हमारे jelly fish के पास भी यहाँ पे टेंटिकल्स होते हैं, और ये टेंटिकल्स कहाँ प्रेजेंट होते हैं, ये टेंटिकल्स प्रेजेंट होते हैं सिंडोब्लास्ट के अंदर। तो jelly fish जो होता है ये हमारा फाइलम सिलेंट्रेटा के अंदर आता है, और साथ साथ में jelly fish का जो सिंड्रोब्लास्ट होता है इसके पास बहुत सारे टेंटिकल्स पाए जाते हैं। भाई जब कोई बाहर से कोई जीव जंतु इसको खाने के लिए आता है, मतलब jelly fish को खाने की कोशिश करता है, तो jelly fish का ये जो सिंड्रोब्लास्ट होता है, तो ये सिंड्रोब्लास्ट बहुत सारे टॉक्सिन्स को रिलीज़ कर देता है, और इतने सारे टॉक्सिन को रिलीज़ करने से ही इसको खाने के लिए जो आया होता है वो इसे खाता नहीं है और छोड़ देता है, और इससे जो jelly fish होता है वो अपना जान बचा लेता है। एंड दूसरा, जब ये jelly fish हमारे कॉन्टेक्ट में आता है, यानी कि हम ह्यूमन बॉडी कॉन्टेक्ट में आता है, तब भी इसको शांति नहीं होती है और तभी भी ये टॉक्सिन रिलीज़ करता है। तभी इसको लगता है कि हम इंसान लोग कहीं इसको खा ना जाएं, कहीं इसको पकड़ ना लें, तो इसके लिए ये फिर से टॉक्सिन रिलीज़ करता है। यहाँ पे जो हमारा jelly fish होता है, ये जो टॉक्सिन रिलीज़ करेगा, ये टॉक्सिन अगर हमारी बॉडी पे आ जाएगा तो इससे हम मर जाएंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है। हमारी बॉडी का जो इम्यून सिस्टम होता है ये बहुत स्ट्रांग है यार, इतना स्ट्रांग तो है ही कि वो jelly fish के टॉक्सिन से न मर जाए। तो यहाँ पे मरेगा तो नहीं, लेकिन जैसे ही हम इसके कॉन्टैक्ट में आ जाएंगे, क्योंकि ये टॉक्सिन रिलीज़ किया हुआ है jelly fish ने, तो ये टॉक्सिन की वजह से हमारी बॉडी का जो स्किन होगा, हमारी बॉडी की स्किन में बहुत सारे इरिटेशन पैदा हो जाएंगे। जैसे आप लोग को मालूम होगा, जब लाल मूंगी काटती है आप लोग को तो एकदम लाल लाल हो जाता है और बहुत सारा इरिटेशन होता है, बहुत सारा इचिंग होता है। तो वैसा ही सेम इफेक्ट हमें jelly fish के साथ में भी होता है। अगर आप jelly fish को गलती से पकड़ लेते हैं या जानबूझ के भी आप पकड़ लेते हैं, तब भी वहाँ पर आपको आपकी स्किन के ऊपर बहुत सारा इरिटेशन देखने को मिलने वाला है। क्यों? क्योंकि jelly fish का जो सिंडोब्लास्ट होता है, ये सिंडोब्लास्ट बहुत सारे टॉक्सिन यानी कि जहर को रिलीज करता है थ्रू इट्स टेंटिकल्स। अब टेंटिकल क्या होते हैं, आप देखिए स्क्रीन पे यहाँ पे jelly fish बना हुआ है। jelly fish के नीचे देखिए लंबे लंबे धागे निकले हुए हैं ना, ये धागों को ही हम लोग टेंटिकल्स कहते हैं। और jelly fish जो होता है ये सिंडोब्लास्ट को रिलीज करता है इसी टेंटिकल के माध्यम से। तो बस यार यही कुछ तीन चार पॉइंट है जिसको आपको एग्जाम में लिखना है और जैसे ही आप इन तीन चार पॉइंट को एग्जाम में लिख देते हैं आपको पूरा मार्क्स वहाँ देखने को मिल जाएगा। I hope आप लोग को वीडियो समझ में आ गई रहेगी। एंड अगर आप लोग को वीडियो में बताई गई बातों से कोई तकलीफ है, कोई परेशानी है, कोई सजेशन है, तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आप लोग को हमारी वीडियो से कुछ वैल्यू सीखने मिली है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दो। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपके science one reflection of light ये चैप्टर के सभी क्वेश्चन आंसर के सोल्यूशन तैयार हो चुके हैं और बहुत जल्द इसके ऊपर वीडियो आने वाली है। तो बस यार आप लोग इस तरीके से लगे रहिए, मेहनत करते रहिए एंड हम तो हैं ही आपके साथ यहाँ पे। And as usual thank you for watching. जय हिंद।